नमस्ते छात्रों, आज हम इस वीडियो में ह्वेनसांग की भारत यात्रा का अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इतिहास विषय से संबंधित जानकारी पहुँच सके और बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप एग्ज़ाम की तैयारी अच्छे से कर पाएँ। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने ह्वेनसांग की भारत यात्रा के बारे में काफ़ी कुछ बताया है, तो आप ध्यान से वीडियो देखिएगा। पढ़ते हैं ह्वेनसांग। देखिएगा, ह्वेनसांग है वह एक चीनी यात्री था जिसने 630 और 614 ईस्वी के बीच भारत यात्रा की। उसे यात्रियों में राजकुमार, नीति का पंडित और वर्तमान शाक्यमुनि कहा जाता है। उसका जन्म 600 ईस्वी में हुआ और छह ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई। 20 वर्ष की आयु में वह भिक्षु बन गया था। उनतीस वर्ष की आयु में उसने चंद्र की भूमि अर्थात भारत की यात्रा करने का निश्चय किया। ह्वेनसांग को पारपत्र प्राप्त नहीं हो सका था, अतः गुप्त रूप से वह अपने देश से निकल आया। ताशकंद, समरकंद और बल्ख होते हुए 630 ईस्वी में वह गांधार पहुँचा। वहाँ से वह कश्मीर गया, जहाँ वह दो वर्ष रहा। वह पंजाब में भी आया और बुद्ध के जीवन से संबंधित स्थानों जैसे कपिलवस्तु, बनारस, गया और कुशीनगर की उसने यात्रा की। नालंदा विश्वविद्यालय में वह काफी समय तक रहा। कामरूप के राजा कुमार और कन्नौज के हर्ष ने उसे निमंत्रण दिया। उसने दक्षिण और पश्चिमी घाट की यात्रा की। उसने लगभग सारे देश में भ्रमण किया। 644 ईस्वी में उसने हर्ष से स्वदेश लौट जाने की अनुमति प्राप्त की, प्राप्त कर ली थी। राजा उदित को उसे सीमा तक पहुँचाने के लिए नियुक्त किया गया। पामीर तथा खोतान होकर 645 ईस्वी में ह्वेनसांग वापस चीन पहुँच जाता है। मार्ग में हानि के बाद भी वह बुद्ध के अवशेषों के 150 सोने, चांदी और संदल की बुद्धि की मूर्तियाँ तथा छह सौ सत्तावन पुस्तकों की पांडुलिपियाँ अपने साथ ले गया था। ठीक है, शेष जीवन उसने अनुवाद करने में व्यतीत किया था। उसने अपनी यात्राओं का विवरण हमें प्रदान किया, जो बील की पुस्तक पश्चिमी विश्व के बौद्ध रिकॉर्ड में और वार्टज की पुस्तक युआन च्वांग की भारत में यात्रा में पढ़ा जा सकता है। ह्वेनसांग की एक जीवनी उसके मित्र हैली ने लिखी है। बील ने इसका अनुवाद ह्वेनसांग का जीवन में किया है। ठीक है, ह्वेनसांग ने अपनी यात्रा विवरण के ऊपर एक ग्रंथ लिखा है जिसे सियुकी कहा जाता है और ये परीक्षा में कई बार पूछा गया क्वेश्चन है कि ह्वेनसांग की पुस्तक का नाम क्या है, वो है सियुकी। ओके, अब देखिएगा सातवीं शताब्दी के भारत का ह्वेनसांग द्वारा वर्णन।
सातवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में भारत में जीवन के सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक, धार्मिक और प्रशासनिक पक्षों के विषय में यह हमें पर्याप्त जानकारी प्रदान करता है। इस ज्ञान का महत्व इसलिए है कि यह एक ऐसे व्यक्ति द्वारा दिया गया है जो भारत में लंबी अवधि तक रहा, जो देश की भाषा को जानता था और जिसने वही लिखा जो उसने स्वयं अपनी आँखों से देखा है। भारत के विषय में ह्वेनसांग ने इस प्रकार लिखा, नगरों तथा ग्रामों में अंतः द्वार हैं, दीवारें ऊँची और मोटी हैं, मोहल्ले और गलियाँ घुमावदार हैं और सड़कें भी टेढ़ी हैं। मुख्य मार्ग गंदे हैं और दोनों ओर की दुकानों पर उपयुक्त चिन्ह लगा दिया चिन्ह लगा दिया गए हैं तथा कसाई, मछुआरे, नाचने वाले, जल्लागस, भंगी आदि शहर से बाहर रहते हैं। आते जाते समय के लोग जब तक अपने घर न पहुँच जाएँ, सड़क के बाईं ओर चलते हैं। उनके घर नीची दीवारों से घिरे हुए हैं और उन्हें उपनगर माना जाता है। धरती नरम और कीचड़ वाली है, इसीलिए दीवारें ईंटों और टाइलों की बनाई गई हैं। दीवारों के ऊपर के मीनार लकड़ी या बाँस के बनाए जाते हैं। घरों की अटारियाँ और छज्जे लकड़ी के हैं जो मिट्टी या चूने के प्लस्तर तथा टाइलों से ढके हुए हैं। विभिन्न इमारतों की शक्ल चीन की इमारतों जैसी ही है। सरपत या सूखी टहनियों या तख्तों से उन्हें ढक दिया जाता है। दीवारें चूने या गारे से ढकी हुई हैं और पवित्रता के लिए उसमें गोबर मिला दिया जाता है। विभिन्न ऋतुओं में वे फूल बिखेरते हैं। यह उनके कुछ रिवाज हैं। संघारामों अर्थात विहारों का निर्माण कुशलता से किया जाता है। चारों कोणों पर तीन मंजिलों के बुर्ज बनाए जाते हैं। सहतीर और उभरे हुए सिरों पर विभिन्न आकारों में खोदकर मूर्तियाँ बनाई जाती हैं। द्वारों, खिड़कियों और नीची दीवारों पर बहुत से चित्र बनाए जाते हैं। भिक्षुओं के कमरे अंदर से सुसज्जित हैं और बाहर से सादे हैं। इमारत के बीचों बीच एक ऊँचा और चौड़ा हॉल है। अनेक मंजिलों के सदन और बिना किसी नियम के अलग अलग ऊंचाई और आकार की बुर्जियाँ हैं। द्वार पूरब की ओर खुलते हैं तथा राज सिंहासन भी पूरब की ओर मुँह किए हुए हैं। उनकी पोशाक कटी हुई या सजी हुई नहीं, बहुधा के उजले सफ़ेद कपड़े पहनते हैं। रंग बिरंगे कपड़ों का वे लोग मान नहीं करते हैं। पुरुष कमर पर अपने कपड़े बांधते हैं और फिर उन्हें बगल के नीचे इकट्ठा करके शरीर पर बाईं ओर लटका देते हैं। भारत की आर्थिक दशा का वर्णन। भारत की समृद्धि से ह्वेनसांग अत्यधिक प्रभावित हुआ। वह हमें बताता है कि लोगों का जीवन स्तर बहुत ऊँचा था। सोने और चांदी दोनों के सिक्के प्रचलित थे। कौड़ियाँ और मोती भी मुद्रा के रूप में प्रचलित थे। भूमि उर्वर थी और उत्पादन बहुत अधिक था। विभिन्न प्रकार की सब्जियों तथा फलों की उपज की जाती थी। लोगों का मुख्य आहार गेहूँ था। भुने हुए दाने चीनी, घी और दूध के पदार्थ, कुछ अवसरों पर मछली, मृग और भेड़ का मांस भी खाया जाता था। गाय तथा कुछ जंगली जानवरों का मांस पूर्णतया वर्जित था। जो वस्तु, जो व्यक्ति नियमों का उल्लंघन करता था उसे निष्कासित किया जा सकता था। प्रमुख नगरों का वर्णन। ह्वेनसांग हमें बताता है कि कई नए नगर बस बन गए थे और पुराने नगर समाप्त हो रहे थे। पाटलिपुत्र अब उत्तरी भारत का प्रमुख नगर नहीं रहा था और उसका स्थान कन्नौज ने ले लिया था। कन्नौज में सैकड़ों संघाराम और 200 हिंदू मंदिर थे। कन्नौज की समृद्धि उसके ऊँचे भवनों, सुंदर उद्यानों, स्वच्छ जल के तालाबों और विचित्र स्थानों से एकत्रित दुर्लभ वस्तुओं के अजायब घरों में थी। इसके नागरिकों की लुभावनी चितवन, उनके रेशमी वस्त्रों तथा ज्ञान और कला के प्रति उनकी श्रद्धा से भी यह उतनी ही स्पष्ट है। प्रयाग एक महत्वपूर्ण स्थान बन चुका था, किंतु श्रावस्ती अब नष्ट हो रहा था और कपिलवस्तु में केवल तीस भिक्षु थे। नालंदा और वल्लभी जैसे स्थानों में बौद्ध धर्म का ज़ोर था। वस्त्रों से संबंधित वर्णन। रेशम, ऊन और सत के कपड़े बनाने की कला अत्यंत ही परिष्कृत थी। उस समय बनाए जाने वाले कई कपड़ों का उसने उल्लेख किया है। कोशियाई कपड़ा रेशम और सूत से बनाया जाता था। सन, जूट, भाँग से प्राप्त वस्तुओं से अक्षोम कपड़ा या लिनन बनाया जाता था। तीसरी प्रकार की पहनने की वस्तु थी कंबल। चौथी प्रकार की चीज़ थी किसी जंगली जानवर की ऊन का बना कपड़ा, जो बहुत बढ़िया, मुलायम और आसानी से काटने और बुनने योग्य होता था। आभूषण। राजा तथा उच्च व्यक्तियों के आभूषण असाधारण थे। कीमती पत्थर का तारा और हार उनके सिर के आभूषण हैं और उनके शरीर अंगूठियाँ, अंगूठियों, कंगनों तथा मालाओं से सुसज्जित हैं। धनवान व्यापारी केवल कंगन पहनते हैं। यद्यपि लोग सादे कपड़े पहनते थे, तथापि वे आभूषणों के शौकीन प्रतीत होते थे। ठीक है, औद्योगिक अर्थात उद्योग क्या क्या थे? तो औद्योगिक जीवन जातियाँ, जातियों तथा बड़ी बड़ी श्रेणियों तथा निगमों पर आधारित था। देश के औद्योगिक जीवन में ब्राह्मणों का कोई भाग नहीं था। खेती का काम शूद्र के हाथों में था। जाति प्रथा। जाति प्रथा ने हिंदू समाज को जकड़ रखा था। ब्राह्मण धर्म कर्म करते थे, क्षत्रिय शासक वर्ग थे, क्षत्रिय शासक वर्ग थे। राजा प्राय क्षत्रिय होते थे और वैश्य व्यापारी तथा वाणिक थे। शूद्र खेती तथा परिचर्या का काम करते थे। ह्वेनसांग लिखता है कि क्षत्रिय और ब्राह्मण और ब्राह्मण अपनी पोशाक आदि की दृष्टि से साफ हैं कि वह घरेलू और समृद्ध जीवन व्यतीत करते हैं। धनी व्यापारी सोने की वस्तुओं का व्यापार करते हैं। वे प्राय नंगे पांव जाते हैं। बहुत कम लोग पादुकाएँ पहनते हैं। वे अपने दांतों पर लाल या काले निशान लगाते हैं। वे अपने बाल ऊपर बांधते हैं और कानों में छिद्र करते हैं। शारीरिक सफाई का वे बहुत ध्यान रखते हैं। खाने से पहले वे हाथ मुंह धो लेते हैं। जूठन के वे कभी नहीं खाते।
प्रयोग करने के बाद लकड़ी तथा मिट्टी के बर्तन नष्ट कर दिए जाते हैं। धातु के बर्तनों को रगड़ के मांजा जाता था। खाने के बाद वे अपने मुँह को दातुन से साफ करते हैं और हाथ तथा मुँह धो लेते हैं। सर्वसाधारण लोग यद्यपि कम बुद्धि के हैं, फिर भी वे सच्चे और विश्वसनीय हैं। धन के मामले में वे निष्कपट हैं और न्याय करने में वे उदार हैं। किसी अन्य योनि में जन्म लेने से वे बहुत डरते हैं। इस संसार की वस्तुओं को वे अधिक महत्व नहीं देते। अपने आचरण में धोखेबाज या द्रोही नहीं हैं और उनके प्रशासनीय नियमों में विशिष्ट शुद्धि है तथा व्यवहार में वे सर्वथा स्पष्ट और न्यायसंगत एवं बहुत सदाचारी और शीलवान हैं। अंतर्जातीय विवाह नहीं होते थे। एक ही जाति के विभिन्न वर्गों में भी विवाह सीमित थे। ठीक है। भोजन तथा विवाह की दृष्टि से विभिन्न जातियों में कुछ नियंत्रण थे, लेकिन उनमें सामाजिक आचार व्यवहार के मार्ग में ये नियंत्रण बाधक नहीं थे। ह्वेनसांग ने भारतीयों के भोजन की शुद्धता का विशेष ध्यान दिया है। प्याज और लहसुन बहुत कम प्रयोग होते थे, उन्हें खाने वालों को समाज से निष्कासित कर दिया जाता था। विधवा विवाह की प्रथा नहीं थी। उच्च वर्गों में तो पर्दे की प्रथा नहीं थी। हमें बताया गया है कि ह्वेनसांग के उपदेश सुनते समय राज्यश्री पर्दा नहीं करती थी। सती प्रथा प्रचलित थी। रानी यशोमती अपने पति प्रभाकरवर्धन के साथ ही सती हो गई थी। राज्यश्री भी सती होने ही वाली थी और उसकी जीवन रक्षा बड़ी कठिनाई से की गई थी। अनुशासन बौद्ध धर्म ग्रंथों के नियमों के अनुकूल ही था। उसका उल्लंघन करने पर बड़ा दंड दिया जाता था। ह्वेनसांग के शब्दों में ऐश्वर्य के पीछे भागना सांसारिक जीवन का लक्षण है और ज्ञान की खोज धार्मिक जीवन का लक्षण है। धर्म को अपनाने के बाद धर्म निरपेक्ष जीवन में आना अपमानजनक समझा जाता है। समाज के नियम को तोड़ने वाले की खुलेआम भर्त्सना की जाती है। छोटे से दोष के लिए उसे मौन धारण करने के लिए बाध्य किया जाता है। बड़े दोष के लिए उसे निष्कासित किया जाता है। इस जिन्हें इस प्रकार जीवन पर्यंत निष्कासित किया जाता है, वे निराश्रय सड़कों पर फिरते हैं। कभी कभी वे अपना पुराना व्यवसाय फिर शुरू कर देते हैं। शिक्षा धार्मिक थी और उसे विहारों के माध्यम से प्रसारित किया जाता था। धार्मिक पुस्तकें लिखी हुई थी, किंतु वेदों को मौखिक रूप से प्रचलित किया गया था और उन्हें कागज़ या पत्तों पर नहीं लिखा जाता था। उस समय प्रचलित लिपि को ब्राह्मी कहा जाता था, जो ब्रह्मा के मुख से निकली हुई मानी जाती थी। संस्कृत विद्वान वर्ग की भाषा थी। संस्कृत व्याकरण को विधिवत नियमों से जकड़ दिया गया था। एक व्यक्ति की शिक्षा नौ वर्ष की आयु से तीस वर्ष की आयु तक चलती थी। जब शिष्य तीस वर्ष के हो जाते थे हो जाते हैं तो उनकी बुद्धि परिपक्व हो होने पर तथा शिक्षा संपूर्ण होने पर वे अपने अपने कार्य में जुट जाते हैं।
और सबसे पहले वे अपने अध्यापकों की कृपा के लिए उन्हें दक्षिणा देते हैं। ह्वेनसांग लिखता है कि भारत में कई लोग ऐसे थे जो सारा जीवन अध्ययन में व्यतीत करते थे। उसने नालंदा विश्वविद्यालय का विस्तृत वर्णन किया है। उसने विभिन्न विषयों पर वाद विवाद के ढंग का भी उल्लेख किया है। ह्वेनसांग लिखता है कि जब किसी व्यक्ति की कीर्ति सर्व प्रसिद्ध हो जाती है तो वह एक विचार गोष्ठी का आयोजन करता है। गोष्ठी में भाग लेने वालों की योग्यता का वह अनुमान लगाता है और यदि उनमें से कोई अपनी परिष्कृत भाषा, सूक्ष्म खोज, गहन चिंतन और अकाट्य तर्क से विशिष्टता प्राप्त कर ले तो बहुमूल्य आभूषणों से सुसज्जित हाथियों पर बैठाकर उसके प्रशंसक उसे विहार के द्वार पर ले जाते हैं। उसके विपरीत यदि एक व्यक्ति वाद विवाद में हार जाए या अश्लील वाक्य प्रयुक्त करे या तर्क के नियमों का उल्लंघन करे तो उसके ऊपर कीचड़ लगाकर उसे खाई में फेंक दिया जाता है। ह्वेनसांग हमें बताता है कि एक बार लोकात्य समुदाय के एक आचार्य ने चालीस सिद्धांत लिखे और नालंदा विश्वविद्यालय के द्वार पर इस सूचना के साथ उन्हें लटका दिया। यदि कोई व्यक्ति इन सिद्धांतों को गलत सिद्ध कर दे तो उसकी विजय के उपलक्ष्य में मैं उसे अपना सिर दूँगा। ह्वेनसांग ने इस चुनौती को स्वीकार किया और उस व्यक्ति को एक सार्वजनिक वाद विवाद में हरा दिया, किंतु ह्वेनसांग ने उसे क्षमा कर दिया और वह ह्वेनसांग का शिष्य बन गया। इस प्रकार ह्वेनसांग के विवरण से हमें हर्षकालीन समाज एवं संस्कृति का अच्छा ज्ञान प्राप्त हो जाता है। और देखिएगा, इस वीडियो में हमने ह्वेनसांग के बारे में काफ़ी कुछ जानकारी प्राप्त की है। और यदि आप लोगों के दिमाग में भी कोई आइडिया हो अच्छे से इतिहास विषय से संबंधित पढ़ाने का या समझाने का, या फिर कोई गलती हो गई हो सुधार करने का, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हमें कमेंट कर सकते हैं, हम गौर करेंगे। तो बने रहें YouTube channel India old days पे।